नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे और CLC के द्वारा प्रोवाइड करवाए जाने वाले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के SOLUTION को अच्छे से आप एंजॉय कर रहे होंगे, बढ़िया से आप सीख रहे होंगे। तो ठीक है, अब तो NEET की डेट भी आ चुकी है और अब आप लोगों की जिम्मेदारियां और बढ़ जाती हैं कि सीरियस हो जाइए और, और भी सीरियस हो जाइए। ठीक है, इसी श्रृंखला में मैं संतोष पांडे CLC Sikar से आपका स्वागत करता हूं कुछ नए क्वेश्चन के साथ। आज हम लोग डिस्कस करेंगे एप्लीकेशन ऑफ जूलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन और इसके अंतर्गत हम लोग खास करके दो त-, दो जगह से क्वेश्चन को ले रहे हैं। एक तो ट्वेल्थ एनसीईआरटी का जो चैप्टर है Human Health and Diseases, वहाँ से, और उसके आगे Strategies for Enhancement in Food Production इस चैप्टर से ले रहे हैं एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड क्वेश्चन। तो कुल मिलाकर के जो टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे या कह लीजिए जिन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो हो जाएंगे common human diseases, immunity, AIDS and cancer, drug and alcohol addiction और इसके बाद में एनिमल ब्रीडिंग और एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड अदर जो छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं उनसे संबंधित क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे। इन टॉपिक्स की बात करें तो NEET में इन टॉपिक्स का जो वेटेज है अच्छा खासा वेटेज है और इन सभी टॉपिक्स से मिला करके 4 टू 6 क्वेश्चन के आसपास एक बार में आते हैं। रेयरली कभी कभार 3 क्वेश्चन भी आ जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से इन चीज़ों को हम लोग कंसीडर करेंगे। तो आइए इसी क्रम में लेते हैं पहला सवाल, ठीक है ना। और फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ आपके सामने है और इस क्वेश्चन में आपके सामने लिखा गया है कि infection of Ascaris usually occurs by, Ascaris का संक्रमण सामान्यतः किसके द्वारा होता है? तो पता है आपको कि जब इसका जो इन्फेक्टिव स्टेज है वो है मैमिलेटेड एग, जिसमें कि सेकेंड प्रावस्था का लार्वा होता है, सेकेंड स्टेज रेब्डिटिफॉर्म लार्वा पाया जाता है। ऐसा मैमिलेटेड अंडा इसका संक्रामक अवस्था है या इन्फेक्टिव स्टेज है और जब इसे फूड या वाटर के थ्रू कोई पर्सन इंजेस्ट करता है तब इसका संक्रमण होता है। देखते हैं, सीसी फ्लाई नहीं, मॉस्किटो बाइट नहीं, drinking water containing the eggs of Ascaris, जी हाँ, एस्केरिस के अंडों से युक्त जल के पीने के कारण इसका संक्रमण होता है, तो ये सही हो जाएगा। इसी के साथ साथ ईटिंग इम्परफेक्टली कुक्ड पोर्क, ये ऐसे नहीं होगा क्योंकि ये जो कंडीशन दी हुई है फोर्थ ऑप्शन में, ये किसके लिए है? ये टीनिया सोलियम के इन्फेक्शन के लिए है। तो आप देखेंगे, अब हम लोग लेते हैं अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो देखिए, at which stage of HIV infection does one usually show symptoms of AIDS? तो आप ध्यान दें, एचआईवी इन्फेक्शन की किस अवस्था में एक व्यक्ति एड्स के सिम्टम को प्रदर्शित करता है? तो देखेंगे within 15 day of sexual contact with an infected person नहीं होगा ये, क्योंकि लंबा इंक्यूबेशन पीरियड इसका होता है। और दूसरा देखेंगे, when the infected retrovirus enter host cell, ये भी नहीं होगा। When HIV damages large number of helper T lymphocytes, जी हाँ, जब एचआईवी के थ्रू बड़ी संख्या में हेल्पर टी लिम्फोसाइट डैमेज हो जाती हैं तो व्यक्ति की इम्यूनिटी कमजोर हो जाती है, बहुत वीक हो जाती है, और तब कई तरह के पैथोजन बॉडी पर इन्फेक्ट करके अपने अपने प्रभाव प्रदर्शित करते हैं, जिसके द्वारा एड्स के सिम्टम्स अपीयर करते हैं। तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन में यहाँ पर देखेंगे हमारा टारगेट आंसर है, इसको सेलेक्ट करेंगे। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। Which of the following virus is not transferred through semen of an infected male? एक इन्फेक्टेड मेल के सीमेन के द्वारा किस वायरस का ट्रांसफर दूसरे में नहीं होता, या कह लीजिए फीमेल में नहीं होता। तो इसके लिए हम लोग देखेंगे Ebola virus, yes, body fluid के थ्रू इसका डिस्चार्ज होता है, सीमेन के थ्रू इसका ट्रांसफर होगा। हेपेटाइटिस बी वायरस, ये भी बॉडी फ्लूइड में अपीयर करता है। ह्यूमन इम्यूनोडिफिशियंसी वायरस अर्थात एचआईवी वायरस, एचआईवी वायरस की बात करेंगे तो वो भी इसके थ्रू जाएगा। और चिकनगुनिया वायरस, तो आप ध्यान दें यहां भी हमारा आंसर संयोग से चिकनगुनिया वायरस ही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि चिकनगुनिया वायरस का ट्रांसफर फीमेल मॉस्किटो के द्वारा होता है। किसके द्वारा? फीमेल मॉस्किटो के द्वारा होता है। तो वेक्टर बॉर्न डिजीज है चिकनगुनिया, इसलिए इसके वायरस का या इसके पैथोजन का ट्रांसफर आर्थ्रोपोड वाई आर्थ्रोपोड वेक्टर के द्वारा होता है। तो यहां पर आप देख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। HIV that causes AIDS first starts destroying. HIV जो एड्स कॉज कर रहा है वह पहले किसको डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट करता है? तो आप ध्यान दें, सबसे पहले इन्फेक्शन किसमें करता है, अगर ये पूछ लेता तब तो हम जवाब देते कि मैक्रोफेजेस में, लेकिन यहां पर डिस्ट्रक्शन पूछ रहा है। क्यों? क्योंकि मैक्रोफेज में जब इन्फेक्ट करता है और अपना नंबर बढ़ाता है तो मैक्रोफेज सर्वाइव भी कर सकती है। तो डिस्ट्रॉय करने की जो बात आती है उसके लिए आप ध्यान दें मैक्रोफेज किसी ऑप्शन में है भी नहीं, तो हमारे पास फिर एक ही ऑप्शन बचता है, क्या? हेल्पर टी लिम्फोसाइट्स अर्थात टी एच सेल्स।
इस तरह से देखेंगे, जो कि एक तरह की लिम्फोसाइट सेल है, तो टी एच सेल के द्वारा ये टी एच सेल को डिस्ट्रॉय करेगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। तो यहां पर आप देखेंगे which of the following is not a sexually transmitted disease. कौन सा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज नहीं है? तो आप देखेंगे कि एनसेफेलाइटिस। जी हाँ, पहले ही ऑप्शन में हमारा आंसर मिल रहा है एनसेफेलाइटिस। और एनसेफेलाइटिस की बात करेंगे तो आप सोच रहे होंगे कि ये होता क्या है। मैं आपको बताऊं कि एनसेफेलॉन का अर्थ होता है, पहले तो देखिए सिफेलिक मीन्स होता है हेड, एनसेफेलॉन मीन्स होता है इनसाइड the head, अर्थात हेड के भीतर क्या है, ब्रेन। तो एनसेफेलॉन का मीनिंग हुआ ब्रेन। और लास्ट में टी आई एस लिखा हुआ है जो इन्फ्लेमेशन को इंडिकेट कर रहा है। तो एनसेफेलाइटिस का मीनिंग हो जाता है बच्चों क्या, इसका मीनिंग हो जाएगा कि इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रेन। तो इस तरह से आप देखेंगे ब्रेन के इन्फ्लेमेशन को कहते हैं एनसेफेलाइटिस। और इसके कई रीजन हैं, कई रीजन हैं, जैसे कुछ वायरसेस के इन्फेक्शन से भी हो सकता है, कुछ बैक्टीरिया के इन्फेक्शन से भी हो सकता है, और ध्यान दें कुछ इंटरनल फैक्टर के कारण भी इंसेफेलाइटिस डिजीज कॉज कर सकती है। तो कॉज पर नहीं जाएंगे, कारण पर नहीं जाएंगे, हम देखेंगे इस तरह से। अब सवाल उठता है कि सिफिलिस, जी हाँ, एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है। एक्वायर्ड एड्स की बात करें तो ये भी सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के थ्रू फैलता है, इसलिए इसको भी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड में कंसीडर करेंगे। एंड ट्राइकोमोनियासिस, तो ट्राइकोमोनास वजाइनालिस के थ्रू कॉज किया जाने वाला ये रोग भी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज के अंतर्गत आता है, इसीलिए फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करके अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये रहा आपके सामने। Which of the following endoparasite of human does show viviparity? Yes, आप ध्यान दें, हालांकि हम लोग कहते हैं ना कि मैक्सिमम क्वेश्चन एनसीईआरटी से आते हैं, वो सही भी है, लेकिन कुछ क्वेश्चन एनसीईआरटी से बाहर भी हो सकते हैं। ऐसा ही एक क्वेश्चन है जो कि एनसीईआरटी से बाहर से पूछा गया था। यहां पर आप देख सकते हैं NEET 2015 का आया हुआ क्वेश्चन है। तो इसमें आप देखेंगे एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड्स, एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड तो क्या करती है, फीमेल बड़ी संख्या में एग्स को डिपॉजिट करती है, ओविपेरस होगी। एंकाइलोस्टोमा डिओडिनेल, ये भी एक निमेटोड पैरासाइट है और ये भी ओविपेरस नेचर का होता है। एंटेरोबियस वर्मिकुलरिस, ये भी आप देखेंगे कि वो भी पैरस होता है, जबकि ट्राइकिनेला स्पाइरलिस, ये आपका सही जवाब हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन ये ऐसा है जो कि हम इसकी बात करेंगे कि ये क्या है, तो इसके लिए आप कहेंगे विविपेरस नेमेटोड। तो आप देखेंगे this one is the viviparous nematode.
नेमेटोड पैरासाइट। अब हम बात करेंगे नेमेटोड का अर्थ क्या होता है, तो नेमेटोड का अर्थ होता है, यहां पर आप देखिए एस्केलमिंथ, इस तरह से। तो ये कहानी पाई जाएगी इस तरह से। फिर इसके बाद में आप देखेंगे, यहां पर बात करें, अब इसके बाद में हम लोग कंसीडर करेंगे इस चीज को, देखेंगे क्या हो रहा है। तो अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे the active form of Entamoeba histolytica feeds upon. जी हाँ, देखिए दो चीजें हैं, एक तो एक्टिव फॉर्म किसका, एंटमीबा हिस्टोलिटिका के लिए। तो इसका एक्टिव फॉर्म क्या होता है, सबसे बड़ा सवाल तो यही है, और इसका इनएक्टिव फॉर्म क्या होता है। तो हम बात करेंगे अगर इसकी, तो जो एंटअमीबा हिस्टोलिटिका है तो इसमें आप देखेंगे इसके टू फॉर्म होते हैं, एक होता है magna form and next one is the minuta form. हम इस तरह से देख सकते हैं। तो जो मैग्ना फॉर्म होता है यही पैथोजेनिक है। यहां पर बात करेंगे this one is the pathogenic. ये पैथोजेनिक है मींस डिजीज कॉज करने के लिए यही रिस्पॉन्सिबल होता है। और ये जो है minuta form, this one is the non pathogenic. इस तरह से ये नॉन पैथोजेनिक कंसीडर किया जाता है। तो इस तरह से हम लोग देख पाएंगे कि ये जो पैथोजेनिक है, रोग कॉज कर रहा है, इसी को हम एक्टिव फॉर्म मानेंगे। और ये पाया जाता है कोलन की म्यूकोसा और सब म्यूकोसा में। तो कोलन की म्यूकोसा को डैमेज करके सब म्यूकोसा की ओर जाता है और वहां पर ध्यान दें ब्लड वेसल को भी डैमेज करता है और ब्लड की सेल्स को इंजेस्ट करता है फैगोसाइटोसिस के द्वारा। तो सवाल उठता है कि एंटमीबा हिस्टोलिटिका का सक्रिय रूप किस पर भरण पोषण करता है, अर्थात किस पर निर्भर करता है। तो यहां पर देखें ब्लड, अब देखिए ओनली लिख दिया तो ये गलत हो जाएगा, केवल ब्लड नहीं, erythrocytes, mucosa and sub mucosa of colon, ये हमें सही लग रहा है, लेकिन आगे देख लेंगे mucosa and sub mucosa of colon only. अब जैसे ही ओनली लिखा ये गलत हो जाएगा, क्यों? क्योंकि म्यूकोसा और सब म्यूकोसा के साथ ये जो ब्लड सेल्स हैं उसको भी खा रहा है। फिर इसके बाद में फूड इन इंटेस्टाइन, ये तो होगा ही नहीं, तो हमारे सामने एक ही जवाब सही आकर यहां पर मिल रहा है और वो है सेकंड। तो इस तरह से हम बात करेंगे, यहां पर बात करें सेकंड और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, which of the following statement is not true for cancer cells in relation to mutations? Yes, ये इस चैप्टर, इन सारे चैप्टर से आया हुआ, हम अगर कहें कि मोस्ट कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, और ये एनसीईआरटी के बाहर भी है, तो एनसीईआरटी के बाहर है, हम इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो ध्यान दें, एक्चुअल में यहां पर पूछा गया है कि कौन से म्यूटेशन के द्वारा, ध्यान दें, जनरली हम कहते हैं कि सेल में जब म्यूटेशन होती है तब वह सेल कैंसर सेल में कन्वर्ट हो जाती है, ये तो सही स्टेटमेंट है। तो ऐसा कौन सा म्यूटेशन है जो एक सेल को कैंसर सेल में कन्वर्ट नहीं करने के लिए जिम्मेदार है या उसके कन्वर्ट करने के लिए जिम्मेदार नहीं है? तो देखते हैं कौन-कौन जिम्मेदार होंगे और कौन-कौन जिम्मेदार नहीं होंगे। सवाल उठता है म्यूटेशंस डिस्ट्रॉय टीलोमेरेज इनहिबिटर्स। अब यहां पर आप देखेंगे कि सबसे बड़ी बात यह कि टीलोमेरेज क्या होता है। तो आप ध्यान दें, टीलोमेरेज एक तरह की राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन है जो सेल में एक एंजाइम के रूप में काम करते हुए क्रोमोसोम के टीलोमियर का जो डीएनए सीक्वेंस होता है उसको रिपेयर करता है या उसे ब्रेक करने से बचाता है। तो अगर ऐसा करेगा तो सेल अपनी नॉर्मल कंडीशन में मेंटेन रहेगी, एजिंग की ओर नहीं जाएगी, अर्थात सेल की डिवाइडिंग कैपेसिटी को मेंटेन रखता है कौन? टीलोमिरेज। तो आप ध्यान दें, जो टीलोमिरेज है बच्चों, तो इसको हम कहेंगे कि ये मेंटेन करता है डिवाइडिंग कैपेसिटी ऑफ सेल, इस तरह से मेंटेन करता है डिवाइडिंग कैपेसिटी ऑफ सेल्स को कौन? टीलोमिरेज। लेकिन आप ध्यान दीजिए, म्यूटेशन डिस्ट्रॉय टीलोमिरेज इनहिबिटर। अब टीलोमिरेज इनहिबिटर क्या करेगा? टीलोमिरेज की एक्टिविटी को इनहिबिट कर देगा और सेल डिवीजन कम होगा, सेल डिवीजन कम होगा, तो सेल डिवीजन कम होगा। लेकिन अब ध्यान दें, ये प्रोसेस टीलोमिरेज इनहिबिटर क्या करता है, हमारी मोस्ट ऑफ बॉडी सेल में समय के साथ एक्टिव हो जाता है और हमारी सेल के डिवीजन को कंट्रोल कर देता है या रोक देता है। तो अगर टीलोमिरेज इनहिबिटर, ध्यान दें, डिस्ट्रॉय हो जाए तो टीलोमिरेज की एक्टिविटी बढ़ जाएगी और इसकी एक्टिविटी बढ़ जाएगी तो डिवाइडिंग कैपेसिटी मेंटेन रहेगी और इससे क्या होगा, कैंसर होगा। अर्थात अगर ये पॉइंट हमारे सामने आए तो ये क्या कॉज करेगा, ये कैंसर कॉज करेगा। अब दूसरी कंडीशन देखिए, mutation inactivates the cell control. ध्यान दीजिए, सेल का जो डिवीजन के डिवाइडिंग कैपेसिटी होती है वो क्या करता है, डिवाइडिंग कैपेसिटी रहती है वो कंट्रोल्ड फॉर्म में बनी रहती है। सेल डिवीजन अनकंट्रोल्ड ना हो, इसके लिए cell division is a highly regulated process और ये कंट्रोल्ड फॉर्म में मेंटेन रहती है। लेकिन जब सेल में म्यूटेशन होता है तो ये कंट्रोलिंग कैपेसिटी क्या होती है, समाप्त हो जाती है और वह सेल कैंसर सेल में कन्वर्ट हो जाएगी। तो अगर हम कहें कि सेल कंट्रोल को इनएक्टिवेट कर रहा है म्यूटेशन, तो इससे भी क्या कॉज करेगा, इट ऑल्सो कॉजेज कैंसर। इस तरह से तीसरी कंडीशन हम देखें, mutation inhibits production of telomerase. ध्यान दीजिएगा, यहां पर हम बात करेंगे mutation inhibit production of telomerase. अगर म्यूटेशन ने टीलोमिरेज के प्रोडक्शन को इनहिबिट कर दिया तो टीलोमिरेज नहीं बनेगा, और टीलोमिरेज नहीं बनेगा तो सेल की डिवाइडिंग कैपेसिटी मेंटेन नहीं रह पाएगी। तो सेल में जब डिवाइडिंग कैपेसिटी नहीं रह जाएगी तो क्या वो कैंसर सेल में कन्वर्ट हो सकती है? नहीं। तो इसीलिए आप देखेंगे अगर ऐसा हुआ तो यहां पर कंडीशन होगी क्या, नो कैंसर। और यहां पर हम बात करेंगे mutation in proto oncogenes accelerate the cell cycle. तो जी हां, ये भी सही है। और अगर प्रोटो ऑन्कोजीन में म्यूटेशन हुआ और वो एक्टिव ऑन्कोजीन में कन्वर्ट कर गए तो इससे भी क्या हो सकता है, कैंसर। इस तरह से एक बहुत अच्छा क्वेश्चन था और उम्मीद है कि आप इस चीज को समझ गए होंगे। एक बार फिर मैं रिपीट कर रहा हूं कि अगर म्यूटेशन के द्वारा प्रोडक्शन बंद हो गया, कम हो गया टीलोमिरेज का, तो इससे कैंसर नहीं होगा। तो आप देखिए ये तीन तरह के म्यूटेशन जो दिए गए हैं, फर्स्ट, सेकेंड एंड फोर्थ, ये म्यूटेशन होंगे तो कैंसर सेल का फॉर्मेशन होगा, अर्थात वो कैंसर के लिए सही होंगे। लेकिन आप ध्यान दें, which of the following statement is not true for the cancer cells. तो कैंसर सेल बनने के लिए ये स्टेटमेंट आपका थर्ड वाला सही नहीं है और यही आपको सेलेक्ट करना है। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सेलेक्ट करते हुए एक बार फिर से हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, lack of relaxation between successive stimuli in sustained muscle contraction is. ध्यान दें, अगर किसी मसल को दो या दो से अधिक बार स्टिमुलस प्रोवाइड कर किया जा रहा है, लेकिन वह इन स्टिमुलस को रिसीव करने के बीच में रिलैक्स नहीं हो पा रही है, अर्थात मसल में कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन कंटिन्यूअसली मेंटेन है, तो अगर मसल में कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन कंटिन्यूअसली मेंटेन है तो इस कंडीशन को कहते हैं टिटेनी या टिटेनस। और ये हम लोग देखते हैं आपके सिलेबस में दो जगह पर इस शब्द का जिक्र आता है। एक तो बॉडी में जब पैराथायरॉयड हार्मोन की कमी हो जाती है तब पैराथायरॉयड टिटेनी कॉज करती है, और दूसरा जब क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी नाम का बैक्टीरिया बॉडी में इन्फेक्ट करता है तो उसके जो टॉक्सिन प्रोड्यूस होते हैं मायोटॉक्सिन के रूप में, उन टॉक्सिन के प्रभाव से मसल में सस्टेन्ड कॉन्ट्रैक्शन, लगातार बना रहने वाला संकुचन उत्पन्न हो जाता है, जिससे ये आर्म की मसल ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी, इस तरह से ऐसे हाथ ऐंठने लगते हैं, आर्म ऐंठने लगती है या पैर ऐंठने लगते हैं, इवन नेक ऐंठने लगती है, जॉ लॉक हो सकते हैं। तो ऐसी कंडीशन आती है तो उसे कहा जाता है tetanus, sustained contraction of muscle. तो इस तरह से आप देखेंगे और आप कहेंगे सर ये स्पास्म क्या है? भाई कुछ ऐसे टर्म हैं जिनको टारगेट आंसर समझने के बाद भी आपको देखना चाहिए। तो स्पास्म का मीनिंग होता है मस्कुलर पेन, अर्थात हम कहेंगे कि पेन इन मसल्स, इस तरह से मसल पेन को आप स्पास्म कहेंगे। टोनस, मसल की रिलैक्स कंडीशन में भी कुछ मसल फाइबर का अल्टरनेट, अल्टरनेटिवली कॉन्ट्रैक्ट करने को कहते हैं, और फटीग, मसल्स का थक जाना फटीग कहलाता है। तो इसके साथ ही नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आइए देखिए, ये रहा, which of the following is correct regarding AIDS causative agent HIV. AIDS cause करने वाले एचआईवी के लिए कौन सा सही है? तो आइए देख लेते हैं कौन सा सही है। HIV is evolved, uh, uh, HIV is enveloped virus that contains two identical molecules of single stranded RNA. जी हाँ, two identical molecules of single stranded RNA and two molecules of reverse transcriptase. जी हाँ, जब एचआईवी का आप स्ट्रक्चर देखते हैं तो उसमें भी ये दोनों चीजें दिखाई देती हैं और ये बिल्कुल ही सही स्टेटमेंट हो जाएगा। तो करेक्ट पूछा है तो हम इस स्टेटमेंट को सही कर लेंगे। आगे देखते हैं, एचआईवी is अनएनवेलप्ड, ये गलत हो जाएगा इस कारण से। HIV does not escape but attacks the acquired immune response, ये डज not escape लिखा है, ये गलत है, ये एस्केप करता है। नेक्स्ट आप देखेंगे which is, uh, HIV is enveloped virus containing one molecule of single, one molecule बोल दिया ना तो ये गलत हो जाएगा। तो इस तरह से सभी स्टेटमेंट गलत हैं केवल एक को छोड़ करके, और वही फर्स्ट स्टेटमेंट आपको सेलेक्ट करना है आंसर के फॉर्म में। अगला क्वेश्चन लेते हैं इसी के साथ साथ। नेक्स्ट आपके सामने ये रहा, which of the following set of disease is caused by bacteria.
तो टाइफॉइड बैक्टीरियल है, लेकिन स्मॉल पॉक्स ये वायरल है, टिटेनस बैक्टीरियल है, मम्प वायरस है, हर्पिस वायरल है, इन्फ्लुएंजा आप ध्यान देंगे बैक्टीरियल है, और यहाँ पर आप देखें वायरल है, और इसके बाद में कोलेरा एंड टिटेनस ये दोनों ही बैक्टीरियल डिजीज हैं, इसी को सिलेक्ट करना है। ये विब्रियो कोलेरी के थ्रू और टिटेनस कॉज किया जाता है, अभी मैंने बताया था थोड़ी देर पहले क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी के द्वारा। तो इस तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। आगे आपके सामने ये रहा, which disease does mosquito transmitted pathogen cause chronic inflammation of lymphatic vessels. ध्यान दीजिएगा, in which disease does mosquito transmitted pathogen cause chronic inflammation of lymphatic vessel. कौन से रोग में मच्छर द्वारा संचरित रोगाणु के कारण लसिका वाहिनियों में दीर्घावधि लंबे समय तक बना रहने वाला इन्फ्लेमेशन कॉज किया जाता है। क्रोनिक का अर्थ होता है, आप ध्यान दें, क्रोनिक का मीन्स होता है लॉन्ग लास्टिंग, जो लंबे समय तक बॉडी में हो ऐसा इन्फ्लेमेशन। तो यहां पर आप देखेंगे रिंगवर्म डिजीज ये क्या है, नहीं, एस्केरियासिस नहीं, और ये होगा ध्यान दें यहां एलिफेंटियासिस, या इसी को कहते हैं कौन सा, फाइलेरिया डिजीज या फाइलेरियासिस भी कहते हैं। तो इस तरह से ये मॉस्किटो के द्वारा इसका माइक्रोफाइलेरिया लार्वा ट्रांसमिट किया जाता है, जिससे हिंदी में हम बात करें तो हाथी पांव नामक रोग या एलिफेंटियासिस डिजीज होती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहां पर हम लोग देखें, identify the correct pair representing the causative agent of typhoid fever and confirmatory test for typhoid. तो टाइफॉइड फीवर के लिए एजेंट कौन है और उसका टेस्ट कौन है, ये हम लोग देखेंगे। तो आप जानते होंगे साल्मोनेला टाइफी इसका कॉजेटिव एजेंट होता है और विडाल टेस्ट इसके लिए डायग्नोस्टिक टेक्निक है। तो आप देखेंगे कहाँ मिल रहा है हमें, साल्मोनेला टाइफी फर्स्ट में नहीं है, सेकंड में यहाँ पर आप देखेंगे ये हो जाएगा साल्मोनेला टाइफी और विडाल टेस्ट। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग, तो आप देखेंगे यहाँ the cell mediated immunity inside the human body is carried out by. तो ध्यान दें ह्यूमन बॉडी में सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी किसके द्वारा प्रदान की जाती है, तो जवाब है टी लिम्फोसाइट के द्वारा सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, और बी लिम्फोसाइट के द्वारा एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी या उसी को कहते हैं ह्यूमोरल इम्यूनिटी। तो आप देखेंगे सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी पूछ रहा है तो थ्रोम्बोसाइट, एरिथ्रोसाइट, टी लिम्फोसाइट, यहां आपको मिल रहा है सही जवाब टी लिम्फोसाइट के द्वारा, जबकि बी सेल के द्वारा क्या ह्यूमोरल इम्यूनिटी या एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं यहां पर हम लोग, तो देखें match the disease with its correct type of vaccine. जी हाँ, ट्यूबरकुलोसिस की बात करेंगे तो ये इनएक्टिवेटेड या हार्मलेस बैक्टीरिया के द्वारा वैक्सीन इसकी बनाई जाती है। तो देखते हैं हार्मलेस बैक्टीरिया कहाँ है, आ, ये फोर्थ ऑप्शन में मिल रहा है। तो यहाँ जब कॉलम मैचिंग का क्वेश्चन आता है, पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था, कॉलम मैचिंग के क्वेश्चन में ऐसे मैच करवाने की जरूरत है, लाइन खींचकर मैच करवाने की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्ट इससे कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है सेकंड कॉलम का, इसको देखिए, फोर्थ मैच कर रहा है तो हम यहाँ पर लिख लेंगे फोर्थ, इस तरह से। और इसी के साथ साथ देखेंगे नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है, हुपिंग कफ या कुकुर खांसी, तो ये किल्ड बैक्टीरिया के द्वारा इसकी वैक्सीन बनाई जाती है, तो इसके वैक्सीन में किल्ड बैक्टीरिया हैं, तो ये हो जाएगा देखिए थर्ड। एंड डिप्थीरिया, तो ये डिप्थीरिया के टॉक्सिन को ही इनएक्टिव कर लिया जाता है और तब उसे कहते हैं टॉक्सॉइड। तो टॉक्सॉइड की वैक्सीन होती है इसमें, और टॉक्सॉइड वैक्सीन है तो आप देखते हैं कहाँ मिलता है, यहाँ ये देखिए टॉक्सॉइड न लिख करके इनएक्टिवेटेड टॉक्सिन लिखा है, तो ये सेकेंड हो जाएगा ऐसे। और पोलियो की बात करेंगे तो अब आपके पास एक ही बचता है, हार्मलेस वायरस के रूप में इसको सिलेक्ट करेंगे वन। हमारे पास सही सीक्वेंस आ गया फोर थ्री टू वन। अब देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो देखेंगे ये है फोर थ्री टू वन, यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर आपके सामने ये रहा। तो अब अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या आ जाएगा। Which of the following immunoglobulin does constitute the largest percentage in human milk? तो एनसीईआरटी की लाइन से ही एग्जैक्ट क्वेश्चन है ये कि ह्यूमन मिल्क में सबसे अधिक अमाउंट में आईजीए पाई जाती है और वह आईजीए इनहेल्ड एंटीजन और इंजेस्टेड एंटीजन के अगेंस्ट इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है न्यूबॉर्न बेबी को। कैसी इम्यूनिटी? तो आप कहेंगे नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी। तो आप देखिए यहां पर आपके लिए जवाब ये हो जाएगा आईजीए। अब इसी के साथ साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग, और वो क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। If you suspect major deficiency of antibodies in a person, which of the following would you look for confirmatory evidence? अगर आपको किसी पेशेंट में एंटीबॉडीज की गंभीर रूप से कमी महसूस होती है तो बॉडी में किस कंपोनेंट का अमाउंट टेस्ट करना चाहेंगे? तो आप जानते हैं कि जो एंटीबॉडीज हैं उनका दूसरा नाम है गामा ग्लोब्यूलिन। क्या नाम है? गामा ग्लोब्यूलिन, जो कि एक तरह की ब्लड में पाई जाने वाली ग्लोब्यूलर, ग्लोब्यूलर प्रोटीन है, अर्थात ग्लोब्यूलिन्स हैं। तो देखते हैं कि हीमोसाइट्स नहीं होगा, serum globulins, yes serum globulins आप सेलेक्ट करेंगे, ये सही जवाब होगा। फाइब्रिनोजन क्लॉटिंग से रिलेटेड प्रोटीन है, और सीरम एल्ब्यूमिन ब्लड में ऑस्मोटिक प्रेशर को रेगुलेट करने के लिए प्रोटीन है। तो ये सीरम ग्लोब्यूलिन्स हम लोग देखेंगे। और एक बात और बताएं आपको, ये सीरम ग्लोब्यूलिन्स एक्चुअल में थ्री टाइप की होती हैं बच्चों। कौन सी? ये होती हैं अल्फा ग्लोब्यूलिन्स, beta globulins and gamma globulins. तो सही जवाब इसमें से अगर पूछता कि कौन सी ग्लोब्यूलिन, तो आप कहते कौन? गामा ग्लोब्यूलिन्स। बात समझ में आई? तो इस तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं आगे। अगला सवाल आपके सामने, grafted kidney may be rejected in a patient due to. ध्यान दें, ग्राफ्टेड किडनी, किसी का किडनी अगर फेल हो गया है तो उसने क्या काम किया कि दूसरे पर्सन से, अपने किसी रिलेटिव से किडनी लेकर के अपनी बॉडी में लगवा लिया और उस किडनी को इम्यून सिस्टम ने रिजेक्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि उस किडनी को इम्यून सिस्टम बाहर से आए हुए कंपोनेंट के रूप में रिकॉग्नाइज कर लेगा, पहचान लेगा और फिर उस किडनी को डिस्ट्रॉय करेगा। तो ऐसा ना हो, इसके लिए क्या करना पड़ता है? इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स को कंटिन्यूअसली लेना पड़ता है रेसिपिएंट को। लेकिन अगर उसने इस तरह की ड्रग्स नहीं लिया तो उसकी बॉडी का इम्यून सिस्टम उस किडनी को डिस्ट्रॉय कर देगा। इसकी जो प्रोसेस है वो सही तरीका यह है कि बॉडी की जो हेल्पर टी सेल्स होती हैं वो helper, helper T cells mismatched tissue को या मिसमैच्ड किडनी को पहचान लेंगी और वो सिग्नल भेजेंगी, एक्टिवेट करवाएंगी किसको? किलर टी सेल्स को, और वो किलर टी सेल्स डिस्ट्रॉय कर देंगी उस किडनी को। तो इस तरह से सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी के द्वारा या टी लिम्फोसाइट के द्वारा या किलर टी लिम्फोसाइट के द्वारा नष्ट कर दिया जाएगा उस किडनी को। तो देखते हैं कि कैसे रिजेक्ट हो गई। तो देखिए, passive immune response no, innate immune response no, humoral immune response, ये तो सेल, ये तो एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी की बात आ गई, नहीं होगा। सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स और सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स, यही सही जवाब हो जाएगा। और ये प्रोड्यूस किया जाता है किसके द्वारा? बाई टी लिम्फोसाइट्स। और इसमें जो मेन रोल होता है मेनली वो हो जाएगा कौन? मेनली हो जाएगा आ, किलर टी सेल्स। इस तरह से तो ये कहानी हो जाएगी। और इसके बाद में आप देखेंगे ये चीज आप देख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसी के साथ साथ अगले क्वेश्चन में हम लोग देखें, in higher vertebrates the immune system can distinguish self cells and non self cells. If this property is lost due to genetic abnormality and it attacks self cells, then it leads to, कहते हैं कि ध्यान दें, जो हायर वर्टिब्रेट्स हैं उनमें क्या होता है कि स्वयं के बॉडी टिश्यू की सेल्स को पहचानने के लिए और बाहर से आए हुए किसी कंपोनेंट को पहचानने के लिए क्षमता होती है। तो अगर यह क्षमता किसी आनुवंशिक दोष के कारण या जेनेटिक एबनॉर्मेलिटी के कारण समाप्त हो जाए, नष्ट हो जाए, न रहे, तब क्या होता है, इम्यून सिस्टम अपने ही बॉडी के किसी टिश्यू को नष्ट करना स्टार्ट कर देता है। और ऐसी कंडीशन में कौन सा रोग होगा, इसी चीज को पूछा गया है। तो ऐसी कंडीशन में होता है स्वप्रतिरक्षा जनित रोग या ऑटो इम्यूनिटी या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। आइए देखते हैं कहां होगा ये। ग्राफ्ट रिएक्शन नहीं, ऑटो इम्यून डिजीज, ये सही जवाब हो जाएगा आपके लिए। तो इस तरह से आप देख पाएंगे कि अगर इम्यून सिस्टम अपने और पराये के बीच पहचान न कर पाए तब वो अपने स्वयं के बॉडी टिश्यू को डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देता है और इसे कहते हैं ऑटो इम्यून डिजीज। कुछ ऑटो इम्यून डिजीज के एग्जाम्पल्स अभी हम लोग अगले सवाल में डिस्कस करेंगे, ठीक है ना, वहां पर फिर मैं आपको याद करवा दूंगा। तो लेते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे तो देखेंगे antivenom injection. Antivenom injection contains preformed antibodies. Antivenom का मतलब होता है जो जैसे किसी को आप स्नेक ने बाइट कर लिया, सांप ने काट लिया किसी को, तो सर्प के काटने पर क्या होता है कि उसके विष के विरुद्ध जो चीज दी जाती है, जो मेडिसिन दी जाती है, उसे कहते हैं एंटीवेनम। तो antivenom injection contains preformed antibodies while polio drops that are administered into the body contain. तो ये तो पूछ लिया आपको, एक कंडीशन दे दिया, यहां तक क्वेश्चन एक्चुअल में है ही नहीं है। क्वेश्चन आपका स्टार्ट हो रहा है देखिए यहां से, polio drops that are administered into the body contain. Polio drop जो बॉडी में प्रवेश करवाई जा, प्रवेश करवाई जाती हैं वो क्या कंटेन करती हैं, तो इसके लिए आप कहेंगे वो कंटेन करती हैं क्या, हार्मलेस बैक्टीरिया को या इनएक्टिवेटेड बैक्टीरिया को, sorry harmless bacteria, harmless virus को, या कह दीजिए किल्ड वायरस की बात की जाएगी। तो देखेंगे हार्वेस्टेड एंटीबॉडीज नहीं है, गामा ग्लोबुलिन नहीं होगा, एटीन्यूएटेड पैथोजन नहीं होगा, यहाँ पर आप ध्यान, ये सही है एटीन्यूएटेड पैथोजन, ध्यान दें एटीन्यूएटेड का अर्थ होता है कमजोर कर दिया गया पैथोजन, एक ऐसा रोग उत्पन्न करने वाला एजेंट, एक ऐसा डिजीज कॉजिंग एजेंट जिसको वीक कर दिया गया है, अर्थात उसके डिजीज कॉजिंग इफेक्ट को हटाया जा चुका है। तो ऐसा ही वायरस एंटर करवाया जाता है किसकी, पोलियो वैक्सीन के रूप में। तो आपका ये जवाब थर्ड सही हो जाएगा। और इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने ये रहा। आगे देखिए यहां पर बात करेंगे अस्थमा में बी एट्रीब्यूटेड टू, अस्थमा किसके कारण से हो सकता है। तो इसकी बात अगर हम लोग करें तो इसमें आप देखेंगे अस्थमा किसके कारण हो सकता है? तो देखेंगे अस्थमा हम जानते हैं कि एक एलर्जिक डिजीज है और यह एलर्जिक डिजीज तब होती है जब हमारी लंग्स के ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स की दीवार में, उसकी वॉल में मास्ट सेल अधिक एक्टिव हो जाती हैं, आवश्यकता से अधिक एक्टिव हो जाती हैं और हाइपर एक्टिव रिस्पॉन्स शो करने लगती हैं किसी पर्टिकुलर एजेंट के अगेंस्ट। तो आप देखिए, देखिए क्या दिया हुआ है, allergic reaction of mast cells in the lungs, ये मुझे सही लग रहा है, ध्यान दीजिए। आगे देखते हैं, इन्फ्लेमेशन ऑफ द ट्रेकिया, ये गलत हो जाएगा। Accumulation of fluid in the lungs, ये भी गलत हो जाएगा। हालांकि ये होता है लेकिन रीजन नहीं है, ये असल में अस्थमा के समय रिजल्ट है ये। तो आगे देखेंगे बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ये भी नहीं होगा। तो हमारे पास एक ही ऑप्शन सही है, allergic reaction of mast cell in the lungs, या हम ऐसे कहें in the wall of bronchi and bronchioles. तो इनके द्वारा क्या किया जाता है, जब ये एलर्जिक रिएक्शन शो करती हैं तो ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स की वॉल ऐसे नैरो हो जाती हैं, और इस तरह से अगर ये नैरो हो जाएंगी तो क्या होगा, ब्रीदिंग में डिफिकल्टी होगी, ब्रीदिंग डिफिकल्ट हो जाएगा और ब्रीदिंग के समय एक अजीब सी आवाज निकलेगी, घरघराहट की आवाज निकलती है, जिसको कहते हैं वीजिंग साउंड। तो वीजिंग साउंड प्रोड्यूस किया जाता है अस्थमा के पेशेंट के द्वारा। तो अब आप देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, among the following edible fishes which one is marine fish having rich source of omega three fatty acids. कौन सी marine fish omega three fatty acid का रिच सोर्स है? एक्चुअल में मैं बात करूं तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि मैराइन फिश के लिए पूछ रहा है और एक ही फिश है आपके पास ये जो मैराइन हैबिटेट से दी गई है, बाकी सभी तीन तो फ्रेश वाटर हैबिटेट से दी है, तो इन पर तो आपको सोचना ही नहीं है, समझ रहे हैं ना। सोचना तो तब होता जब मैरीन हैबिटेट से कई फिश दी होती, तो एक ही फिश है मैकरेल, तो इसे आप सेलेक्ट करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहां पर आप देखेंगे homozygous pure line in cattle can be obtained by, ध्यान दें कैटल्स में होमोजाइगस प्योर लाइन, ध्यान दें कैटल्स में होमोजाइगस प्योर लाइन की बात करें तो ये कैसे पाए जा सकते हैं, तो एक्चुअल में ये इनब्रीडिंग के थ्रू पाए जा, प्राप्त किए जा सकते हैं। और इनब्रीडिंग क्या है? इनब्रीडिंग है सेम ब्रीड के क्लोजली रिलेटेड मेल और फीमेल के बीच का सेक्सुअल कॉन्टैक्ट।
क्लोजली रिलेटेड, रिलेटेड का अर्थ क्या होता है? मींस उनके पेरेंटेज में फोर टू सिक्स जनरेशन से अधिक का गैप नहीं होना चाहिए। तो आप ध्यान देंगे, बात करेंगे एक ही नस्ल के असंबंधित, अनरिलेटेड पूछ लिया तो ये गलत हो जाएगा, रिलेटेड, क्लोजली रिलेटेड होना चाहिए। तो देखेंगे mating of individuals of different breed, different breed नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा। इसी के तरह से जैसे ये गलत हुआ वैसे ये गलत हो जाएगा। Mating of individuals of different species, अब डिफरेंट स्पीसीज भी नहीं होगा, हमें क्या लेना है, सेम ब्रीड के मेंबर्स, सेम स्पीसीज के ऐसे मेंबर जो सेम ब्रीड को बिलोंग कर रहे हों और उनमें भी निकट का संबंध होना चाहिए। तो आप ध्यान दें mating of related individuals of same breed, देखिए related individuals of same breed, तो ये हो जाएगा inbreeding homozygous pure line individual को प्राप्त करने के लिए। तो ये बहुत ही अच्छा एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन ये भी था, काफी अच्छा। आप अच्छे से चीजों को समझते हैं तब तो ऐसे क्वेश्चन आप कर पाते हैं, और जब आपको लगता है कि नहीं एनसीईआरटी को हम रट लेंगे तो केवल रटने से बच्चों नहीं होगा, इसीलिए चीजों को समझना चाहिए। चलिए आगे की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं और अगला सवाल आपके सामने ये है, माल्ट कॉन्स्टिट्यूट्स अबाउट, तो एनसीईआरटी की लाइन से है, यहां आप रटे भी रहेंगे तब भी आपका क्वेश्चन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो माल्ट कॉन्स्टिट्यूट्स अबाउट 50%, जी हाँ 50% of lymphoid tissue in human body. देख लेते हैं ऑप्शन कहां हमें मिल रहा है, तो हमें ये सही जवाब मिल रहा है फोर्थ ऑप्शन में, इसको सेलेक्ट करेंगे आप आराम से और आगे बढ़ेंगे। देखिए NEET 2017 तक हम लोग पहुंच चुके हैं और इसी के साथ अगला सवाल आपके सामने ये आ जाएगा। यहां पर आप ध्यान दें, ये ट्रांसप्लांटेशन ऑफ, ध्यान दें, ट्रांसप्लांटेशन ऑफ टिश्यू और organs fails often due to non acceptance by the patient's body. वही बात जो थोड़ी देर पहले हम लोग, ठीक है ना, ग्राफ्ट रिजेक्शन की बात कर रहे थे कि क्यों हो जाता है, ग्राफ्ट को रिजेक्ट क्यों किया जाता है, क्योंकि ह्यूमन का बॉडी, रेसिपिएंट का शरीर या रेसिपिएंट का इम्यून सिस्टम जब ग्राफ्ट को पराया मान लेता है, मिसमैच्ड मान लेता है, कंपैटिबल नहीं मानता है, तब उस कंडीशन में उसे फॉरेन कंपोनेंट मान करके डिस्ट्रॉय करने के लिए कोशिश करता है। और ये किया जाता है, फिर मैं रिपीट करूंगा, सेल मीडिएटेड इम्यून सिस्टम के द्वारा, जिनमें मेजर रोल होता है लिम्फोसाइट्स का, या कह लीजिए टी लिम्फोसाइट्स का। तो आइए देखते हैं क्या हो जाएगा। ऊतकों अंगों का प्रतिरोपण, प्रतिरोपण अधिकतर रोगी के शरीर के द्वारा अस्वीकृत के कारण असफल हो जाता है। इस प्रकार के निराकरण के लिए कौन सी प्रतिरक्षी अनुक्रिया उत्तरदायी है? तो यहां पर आप देखेंगे सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स एकदम सही है, फर्स्ट में ही हमें मिल जा रहा है। सेल मीडिएटेड कौन प्रोड्यूस करती है? Cell mediated immune response produce किया जाता है बाय टी सेल्स। और इसी के साथ साथ देखिए एक और है humoral immunity, humoral immune response, या हम बात करें कि ये प्रोड्यूस किया जाता है किसके द्वारा, तो ये प्रोड्यूस किया जाएगा बाई बी सेल्स। तो टी सेल्स का रोल होता है और टी सेल्स के द्वारा ये प्रोड्यूस किया जाता है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। और इसी के साथ साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, which of the following is not an auto immune disease. देखिए थोड़ी देर पहले मैंने आपको कहा था कि कुछ ऑटो इम्यून डिजीजेज की चर्चा हम लोग आगे करेंगे, आया हुआ है क्वेश्चन, ठीक है ना, ये NEET 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है। और यहां पर आप देखेंगे इनमें से पूछ रहा है कि कौन सा ऑटो इम्यून डिजीज नहीं है, तो आप देखिए ये फर्स्ट आंसर हमारा हो जाएगा अल्जाइमर्स डिजीज ऑटो इम्यून नहीं है। अल्जाइमर्स डिजीज अपने इम्यून सिस्टम की कमी के कारण नहीं होती, बल्कि इसके कुछ और रीजन होते हैं। कई रीजन देखे गए हैं, रिसर्चेज इस पर चल भी रहे हैं, और जो रीजन अब तक फाइंड आउट किए गए हैं उनके बेसिस पर मैं कह सकता हूं कि एक तो ब्रेन के कुछ एसिटाइल कोलिन रिलीज करने वाले न्यूरॉन्स के डीजनरेट कर जाने के कारण अल्जाइमर डिजीज होती है, और इस डिजीज के होने का कारण कई हो सकता है, जैसे लाइफ स्टाइल हो सकती है, लाइफ में बहुत अधिक स्ट्रेस का होना हो सकता है, समझ रहे हैं ना, और कई जेनेटिक फैक्टर भी हो सकते हैं। तो इस तरह से ये एज रिलेटेड डिजीज है, एजिंग रिलेटेड डिजीज है, जो कि अक्सर कह लीजिए जो कि जब भी पाई जाएगी तो आ, लगभग 40 ईयर 50 ईयर के बाद के पर्सन में ये डेवलप करना स्टार्ट करता है, सामान्य रूप से देखा जाए तो। हालांकि ये बहुत रेयर होती है, लेकिन जब भी ये डेवलप करेगी तो जनरली आफ्टर 40 टू आफ्टर 50 ईयर की एज में ये अपीयर करना स्टार्ट करती है। तो यहां पर बात करेंगे ये हो जाएगा। अब कहेंगे कि सर ये क्या है, विटिलिगो क्या है, तो कभी-कभी आपने देखा होगा कि त्वचा पर सफेद दाग दिखाई दे जाते, दे जाते हैं, व्हाइट पैचेज बन जाते हैं किसी किसी को। और अगर ये व्हाइट पैचेज बनने का कारण आ, अपनी इम्यून सिस्टम के द्वारा पिगमेंट प्रोड्यूस करने वाली सेल जो मेलेनोसाइट्स हैं उनका डिस्ट्रक्शन है, तो इस डिजीज को कहा जाएगा फिर विटिलिगो। क्या सेल्फ इम्यून सिस्टम के द्वारा या सेल्फ एंटीबॉडी के द्वारा स्किन की पिगमेंट सेल्स अर्थात मेलेनोसाइट्स को डिस्ट्रॉय किया जाता है इसमें। इसी तरह से रूमेटॉइड आर्थराइटिस में सेल्फ एंटीबॉडी के द्वारा डिस्ट्रॉय किया जाता है किसको, साइनोवियल मेम्ब्रेन को। और इसी तरह से सोरासिस में भी आ, स्किन टिश्यू को डैमेज किया जाता है किसके द्वारा, अपनी ही सेल्फ इम्यून सिस्टम के द्वारा, और ये भी ऑटो इम्यून डिजीज कंसीडर किया जाएगा। तो इस तरह से आपने देख लिया एक ये क्वेश्चन, और लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, which of the following immune response is responsible for rejection of kidney graft. देखिए फिर से वही क्वेश्चन आ गया, तीसरी बार वही क्वेश्चन आप फेस कर रहे हैं ग्राफ्ट रिजेक्शन से रिलेटेड। और आप ध्यान दीजिए कि देखेंगे इन्फ्लेमेटरी इम्यून रिस्पॉन्स नहीं, cell mediated immune response yes, और सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स किसके द्वारा प्रोड्यूस किया गया, तो आपको याद रखना होगा it is produced by the T lymphocytes. और बी लिम्फोसाइट कौन इम्यून रिस्पॉन्स प्रोड्यूस कर रही हैं? ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स या antibody mediated immune response produce कर रही हैं। तो कोशिका मध्यस्थीय प्रतिरक्षा के द्वारा आप देखिए ये ग्राफ्ट रिएक्शन किया जाता है, और ये किया जाता है किसके द्वारा, ये होता है, फिर वही बात करेंगे बाई टी लिम्फोसाइट्स, इस तरह से। तो ये कहानी हो जाएगी। और लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग, और यहां पर आप देखेंगे the drug called heroin is synthesized by. तो हीरोइन का जो केमिकल नेम है डाइएसिटाइल मॉर्फिन हाइड्रोक्लोराइड है, लेकिन अगर हम एनसीईआरटी की बेसिस पर देखें तो आ, स्मैक को ही हीरोइन कह देते हैं, एनसीईआरटी में कहा गया है, तो इसको आप कहते हैं डाइएसिटाइल मॉर्फिन। तो डाइएसिटाइल मॉर्फिन की बात करें तो अब आप समझ गए होंगे कि डाइएसिटाइल जुड़ा हुआ है, इसका मतलब मॉर्फिन के एसिटिलीकरण से या मॉर्फिन के एसिटाइलेशन से प्रोड्यूस की जाती है। तो आप देखिए यही चीज पूछा गया है और ये एनसीईआरटी की लाइन से ही है, एनसीईआरटी की क्लियर लाइन से लिखा गया है कि it is produced by the acetylation of morphine. तो आप देखेंगे ग्लाइकोसाइलेशन नहीं, नाइट्रेशन नहीं, मिथाइलेशन नहीं, एसिटाइलेशन ऑफ मॉर्फिन, ये फोर्थ ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा आंसर के रूप में। एकदम आसान क्वेश्चन था अगर आप एनसीईआरटी पढ़े हुए हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो आइए देखते हैं यहां सेलेक्ट the incorrect statement. जी हाँ, जो गलत है उसी को सेलेक्ट कर लेना है। तो देखते हैं, पढ़ते जाएंगे, सेलेक्ट करते जाएंगे। Inbreeding selects harmful recessive genes that reduce fertility and productivity. जी हाँ, ये गलत हो जाएगा क्योंकि इनब्रीडिंग करवाने का जो पर्पज होता है वो बेनिफिशियल जीन्स के सिलेक्शन या बेनिफिशियल एलील्स को सेलेक्ट किया जाना होता है, न कि हार्मफुल एलील्स को। क्लियर है? तो ये गलत हो जाएगा आपके सामने। आगे देखेंगे, inbreeding helps in accumulation of superior genes and elimination of undesired genes. देखिए वही बात जो अभी मैं बता रहा था वही चीज तो आ गई कि inbreeding helps in accumulation of superior genes अर्थात beneficial genes and elimination of undesirable genes, जिनकी इच्छा हम नहीं रखते उनको एलिमिनेट करवाने के लिए ये प्रोसेस की जाती है। तो यहां पर आप देखेंगे ये जवाब हो जाएगा क्या, सही हो जाएगा। फिर इसके बाद में आप देखेंगे इनब्रीडिंग इंक्रीजेज होमोजाइगोसिटी।
जी हाँ, इनब्रीडिंग से होमोजाइगोसिटी बढ़ती है, तभी तो इनब्रीडिंग के द्वारा होमोजाइगस प्योर लाइन इंडिविजुअल को प्राप्त किया जा सकता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये भी सही जवाब, सही स्टेटमेंट है। और आगे देखें, inbreeding is essential to evolve pure line in any animal. देखिए अभी मैंने बताया आपको जस्ट इस सेंटेंस को डिस्कस करते हुए कि होमोजाइगोसिटी इंक्रीज करती है, तभी तो प्योर लाइन इंडिविजुअल को डेवलप करवाया जा सकता है इस मेथड के द्वारा। तो उसी चीज की चर्चा इसने यहां पर कर दिया। तो ये देखिए आ गया, ये भी सही स्टेटमेंट है। अब क्वेश्चन में क्या पूछा है, सेलेक्ट द इनकरेक्ट, जो गलत है उसी को सेलेक्ट करना है आपको। तो गलत क्या है भाई, ये है फर्स्ट ऑप्शन गलत है, इसको आपने इनकरेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया। तो इतना आसान था ये क्वेश्चन। इसी के साथ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग, और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो देखिए लास्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपके लिए ये। Colostrum, the yellowish fluid secreted by the mother during the initial day of lactation, means जब बच्चे का जन्म होता है तो इनिशियल स्टार्ट में दो तीन दिन तक जो हल्का येलोइश कलर का मिल्क रिलीज किया जाता है मेमोरी ग्लैंड से, उसकी बात की जा रही है। कहा जा रहा है कि it is very essential to for immunity to newborn infants because, because it contains, क्या कंटेन कर रहा है, तो मैं बता चुका हूं ऑलरेडी आपको कि इनहेल्ड और इंजेस्टेड पैथोजन के विरुद्ध इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, क्योंकि इसमें होते हैं आईजीए। तो क्यों? ड्यू टू मैक्रोफेजेज नहीं, ड्यू टू इम्यूनोग्लोबुलिन ए। जी हाँ, आईजीए या एंटीबॉडी ए के कारण यह इन्फेंट को या न्यूबॉर्न को इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। तो ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हो गया है, लास्ट क्वेश्चन था ये, इसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं है एप्लीकेशन BIOLOGY से रिलेटेड। तो आई होप आपने अच्छे से एंजॉय किया होगा इस सेगमेंट को, इस SOLUTION को, और इसी तरह से आप हमारे साथ बने रहिए, एंजॉय करते रहिए, सीखते रहिए। और यूट्यूब पर आप इतनी सारी इंफॉर्मेशन पा रहे हैं हमारे इंस्टीट्यूट के द्वारा, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लाइक और शेयर जरूर करते होंगे। ठीक है, थैंक यू।